ये लेक कितनी पुरानी है यहाँ पे? डल लेक के अलावा कश्मीर की कोई समस्या बड़ी आपको नज़र आती है?
नौकरी तो 2014 के बाद हमें तो नौकरी पे कोई उम्मीद रही नहीं।
हुकूमत किसकी बनती हुई नज़र आ रही
नौकरी की वजह से बहुत लोगों ने सुसाइड किया है क्योंकि पढ़ लिख के बेकार पड़े हैं।
है? कि बॉर्डर सील है, लेकिन तब भी ड्रग्स आ रही हैं। तो आपको इंजीनियर रशीद में और अब्दुल्ला साहब में दोनों में चुनना पड़ेगा तो किसको आप बेहतर मानेंगे? 370 हटने का कश्मीर को फ़ायदा हुआ, नुकसान हुआ? आपको क्या लगता है 2014 के बाद आतंकवाद ख़त्म हुआ या बढ़ा? जम्मू कश्मीर का पूर्ण राज का दर्जा ख़त्म कर दिया गया, उसको लेके क्या पीड़ा है आप लोगों को?
हमारा दर्जा वो ख़त्म नहीं किया, वो हमें मार डाला गया सीधा।
नमस्कार, मैं हूं sanjay sharma, आप देख रहे हैं 4PM news network. मैं अगर आपको ये नहीं बताऊंगा कि मैं कहां पर हूं, तब भी आप में से अधिकांश दर्शक समझ जाएंगे कि मैं श्रीनगर में हूं, डल लेक में हूं और रात के वक्त ये मेरे पीछे लाइटें जल रही हैं, या हाउस बोट आप देख रहे हैं। कश्मीर धरती का स्वर्ग कहा जाता है और वास्तव में ये जगह स्वर्ग है। रात में आइए तो पूरा श्रीनगर की जो लाइटें हैं वो डल लेक में पड़ती हैं। बहुत सारी हिंदी फिल्मों के पुराने गाने यहाँ पे लेक पर, इन हाउस बोट पे गाए गए हैं। और यहाँ पे जो शिकारा बोलते हैं ना इसको, शिकारा पे हम लोग बैठे हुए हैं, घूम रहे हैं और मेरे साथी हैं, इनसे बातचीत करूँगा मैं।
शिकारा बोलते
और कल रात भी मैं इनके संग बातचीत करता रहा, घूमता रहा था यहाँ पे और बहुत अच्छा लगता है। रात की लगभग ग्यारह बजने को हैं, लेकिन अभी भी खूब चहल पहल है, लोग शिकारा में घूम रहे हैं। तो कुछ जानते हैं मेरे साथी जो सहयोगी हैं, भाई बैठे हैं, इनसे कश्मीर के बारे में कुछ बातचीत करते हैं। नाम क्या है आपका?
नुमान।
नुमान भाई, नुमान का मतलब क्या होता है?
चमत्कार।
चमत्कार। तो आप खूबसूरत हो, आप चमत्कार हो।
जो आप समझोगे।
किसने रखा था आपका नाम?
घर वालों ने।
घर वालों ने रखा था।
हाँ सर।
आपको लगता है आप चमत्कार करते हो कुछ?
हाँ, बहुत चमत्कार करते हैं।
करते हो?
हाँ।
क्या क्या किया जैसे?
जैसे बहुत कुछ किया है।
बहुत कुछ किया है। नुमान भाई, आप दिन में यहाँ पे जो हाउस बोट हैं, ये जो मेरे पीछे हाउस बोट हैं, ये आपके हैं?
हाँ, मैं एक्चुअली हाउस बोट ओनर हूँ।
अच्छा, कौन सा वाला, क्या नाम है?
मेरा ना, हमारा हाउस बोट का नाम है H B new golden bell.
अच्छा, ये पीछे तो है, ये सामने वाला अपना ही है हाउस बोट।
हाँ, ये सामने आपका। हाँ, ये अपना ही है। हाँ।
कितना सुंदर है ना ये।
हाँ, सुंदर तो है।
कितने कमरे बने हुए हैं इसमें नुमान भाई?
इसमें तीन कमरे हैं।
तीन कमरे हैं।
हम्म।
और जाड़ों में भी और गर्मियों में भी लोग रख के सकते हैं।
हाँ, आराम से सर, विंटर्स में भी और समर्स में भी आते इधर।
ये जो डल लेक है, बहुत पुराना इतिहास है। आ, आपके जो पूर्वज होंगे, ग्रैंडफादर होंगे, उनके फादर होंगे, उन सब ने डल लेक देखी। क्योंकि आपने कब बनाया था ये अपना हाउस बोट?
मेरी हमारी फिफ्थ जनरेशन है यहाँ पे, मेरी मेरी फिफ्थ जनरेशन है यहाँ पे।
अच्छा, और ये हाउस बोट कितना पुराना है?
ये करीबन अस्सी साल से होगा।
लोगों के मन में बड़ा ये कौतूहल है कि लेक के अंदर बने होते हैं, ये जो लकड़ी होती है ये गलती नहीं है।
नहीं ये देव ये देवदार की होती है नाम सुना होगा वो देवदार की।
हाँ, देवदार की होता है।
हाँ ये उससे ये पानी में अच्छी रहती है ये।
अच्छा, कितने कितने साल पुराने यहाँ पे हाउस बोट हैं?
हम्म, ये करीबन मेरा वाला फिफ्टी अराउंड फिफ्टी पचास
पचास साल का। मैं यहाँ पे दो बार रुका हूँ हाउस बोट में। एक बार जब मैं आया तो बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही थी, तो हमको लगा कि शायद ये गलत फैसला हो गया है क्योंकि इतनी ठंड है और लेक में कौन रुकेगा। लेकिन अंदर गए तो अंदर एक वो बहुत बढ़िया सी चिमनी सी बनी हुई थी, है ना, उसके अंदर से वो पान बुखारी बोलते हैं, लेकिन बुखारी तो छोटा होता है, उन्होंने बहुत बड़ा सा एक चिमनी, हाँ रूम में लगा दिया था उन्होंने।
अजीब। हाँ तो हम कश्मीरी बुखारी बोलते हैं हम बुखारी बोलते हैं। नहीं वो बड़ा इतना बड़ा होता है वो इतना बड़ा होता है हाँ। रूम में रहता है वो सिटिंग हॉल पे भी रहता है।
अच्छा, जहाँ पे खाना गर्म जाड़ों में, तो वो देख के बुखारी जो है वो काफ़ी बड़ा सा था, बहुत अच्छा लगा।
हाँ हाँ सर।
और वो पहला अनुभव जो होता है, कभी आप आएंगे और इसमें हाउस बोट में रुकेंगे तो पहला अनुभव बड़ा थ्रिल सा होता है कि आप एक लेक के अंदर रुके हुए हैं, एक तीन चार पाँच कमरों का हाउस बोट है और बहुत अच्छे बहुत सुंदर डिजाइन के बने होते हैं हाउस बोट। हम जब सुबह उठे तो रात में आए थे, देर रात में आए थे, सुबह उठे हमने आसपास देखा कमल के फूल थे बहुत सारे, कमल के कमल के फूल थे।
हाँ कमल की फूल।
और फिर जब हमारी बोट को उन्हें घुमाने ले गए तो पूरा पूरा मीना बाजार बाजार था। लोग हाउस बोट पे आपके जो, जैसे मैं शिकारा पे हूँ, अगर दिन का वक्त होता तो लोग यहाँ पे आ जाते और आपको ज्वेलरी दिखा रहे होते, सामान दिखा रहे होते, आपको बता रहे होते। ये जो कल्चर है ये कहाँ कहाँ से लोग आते हैं यहाँ पर
ये लोकल है कश्मीर के ज़्यादा ही यहाँ पे।
जो लोग बेचते हैं?
हाँ ये जो विलेज साइड से आते हैं ज़्यादा ही यहाँ पे।
गांव के लोग होते हैं जो बना के लाते हैं।
गाँव हाँ। हाँ।
मैंने देखा कि शायद कश्मीर की जो कल्चर है, कश्मीर के कपड़े होते हैं, हैंडीक्राफ्ट होता है, वही सब चीज़ें लाते हैं ना यहाँ पे।
नहीं वो भी है वो तो विलेज से आता है सारा।
अच्छा, और उनकी बिक्री के लिए ये शिकारा हाउस बोट है ना।
हाँ। हाँ हाँ।
हाँ, ये बताइए मुझे कि यहाँ पे सबसे बड़ा हाउस बोट कौन सा है जिसमें सबसे ज़्यादा कमरे हों?
सबसे बड़ा तो निगीन लेक में इधर नहीं है। नाम सुना होगा निगीन लेक उधर बड़े बड़े कमरे और अच्छे वाले कमरे वहाँ पे डिलक्स वाले सुपर डिलक्स वाले कमरे यहाँ पे।
हाँ, अच्छा, कितने जो हाउस बोट सबसे बड़ा कितने कमरों का है?
सबसे बड़ा लगता है सात कमरों का यहाँ पे।
सात कमरों का। कौन सा हाउस बोट है वो?
नाम नहीं पता वो निगीन लेक में है।
अच्छा, नगीन लेक में है। ये लेक कितनी पुरानी है यहाँ पे जिसमें हम, और कितनी गहरी है?
बहुत पुरानी है। यहाँ पे जो जो अभी आप प्रेजेंट हो यहाँ पे करीबन आठ फीट है यहाँ पे।
अच्छा
आगे आगे जाओगे बारह पंद्रह सोलह आगे आगे इतना आगे आगे है।
अच्छा अच्छा, जितना आगे उधर चलते चले जाएंगे।
जितना हाँ हाँ हम्म।
भैया हमको ज़रा थोड़ा गहराई वाली तरफ भी ले चलिए। ये आठ फुट पे हैं, हम लोग ज़रा पंद्रह सोलह फुट पे ले चलें। आपके दोस्त से इनका नाम क्या है?
इसका नाम तारिक है।
तारिक। आसान आसान नहीं होता, आप चला लेते हैं? ये नाव चलाना भी आसान नहीं होता।
हाँ ये असली यहाँ का नहीं है बाहर का ही है। ये विलेज साइड का है।
ये अच्छा ये विलेज का है।
हाँ।
<laughs> ओके। तारिक भाई ज़रा गहराई वाली तरफ़ ले चलिए उधर भी देखें। मुझे बताइए कि ये जो टूरिस्ट आते हैं ये सबसे ज़्यादा कहाँ के कौन सी जगह से आते हैं?
ज़्यादा तो आते हैं मुंबई से भी आते हैं।
हम्म।
अभी तो ज़्यादा हरियाणा के आते हैं यहाँ पे। अब इस टाइम टाइम हरियाणा के बहुत आते हैं अभी।
हरियाणा के। अच्छा वैसे मुंबई के लोग ज़्यादा आते हैं।
मुंबई के ज़्यादा आते हैं।
पिक्चरों की शूटिंग वूटिंग भी होती है ना यहाँ?
हाँ डल लेक में बहुत हुई है।
अच्छा।
हाँ।
मुझे बताइए कि एक दौर ऐसा था कि कश्मीर में लोग आने से डरते थे, आतंकवाद की बातें होती थी। आपने तो अपनी उम्र में देखा नहीं होगा वो।
नहीं वो देखा नहीं ये ऐसा ही कुछ ऐसा कुछ है ही नहीं यहाँ पे। आप खुद यहाँ पे आपने कुछ देखा आपसे कुछ किसी ने बोला?
नहीं, मैं तो 2014 में आया था और दर्शकों को बताना चाहूँगा कि जब मेरा प्रोग्राम बना, मैं अपने परिवार के साथ आया तो जो मेरा प्रोग्राम था, उस समय 2014 के आसपास कश्मीर में 100 साल का 100 साल बाद इतनी भयंकर बाढ़, स्नोफॉल आ गया था, सब बंद हो गया था एक हफ़्ते के लिए। तो हम लोगों ने सोचा हमें गुलमर्ग, पहलगाम सब जाना है, लेकिन हमको लगा सारे पैसे बेकार हो गए क्योंकि इतना ज़्यादा यहाँ पे बारिश तूफ़ान है। लकीली जिस डेट को हमें जाना था उससे एक दिन पहले श्रीनगर का एयरपोर्ट खुला तो मैंने मिसेज से कहा चलो कहीं और आगे नहीं जा पाएँगे, श्रीनगर तो देखा है। हम लोग श्रीनगर में आए तो उसी दिन फिर पहलगांव खुल गया, उसके अगले दिन गुलमर्ग खुल गया। सारा देख के बर्फ़ से ढका हुआ था, मतलब इतना रोमांचकारी स्विट्जरलैंड जो कहते हैं ना, कश्मीर को नवंबर धरती का स्वर्ग कहते हैं, है ना,
हाँ जन्नत है कश्मीर तो जन्नत है यहाँ पे।
जन्नत है ना।
हाँ।
तो मैं ये बताना चाह रहा था कि 2014 में जब मैं आया तो मेरे मन में भी बड़ी भ्रांति थी। लोग कहते थे कि भाई कश्मीर में लोग लोग कश्मीर हिंदुस्तान को हिंदुस्तान नहीं मानते, वो पाकिस्तान को ज़्यादा मानते हैं, वहाँ डर है। लेकिन मैं पूरे परिवार के साथ घूमा पहलगांव, गुलमर्ग, और ये 2014 की शुरुआत की बात है, 2013 का आखिरी या 14 की शुरुआत होगी। मैं ये दावा कर सकता हूँ कि शायद मैं भारत में बहुत सारी जगह घूमा हूँ, लेकिन उस समय भी कश्मीर के लोग जितना गेस्ट को, जितने अतिथियों को प्यार देते हैं, सम्मान देते हैं, शायद देश के किसी अन्य हिस्से से कम नहीं होता होगा, ज़्यादा ही होता होगा। क्योंकि यहाँ का जो मेन जीविका चलाने का या राज्य की आमदनी का मुख्य स्रोत है, उसमें टूरिज्म एक बहुत बड़ा साधन है। बहुत टूरिस्ट आते होंगे ना यहाँ पे?
हाँ बहुत टूरिस्ट आते हैं।
पहले ज़्यादा आते थे, अब ज़्यादा आते हैं या उतने ही आते हैं?
नहीं पहले पहले ज़्यादा आते हैं।
पहले ज़्यादा आते, थोड़े कम।
अभी थोड़ा कम है थोड़ा कम है अभी इलेक्शन के अभी इलेक्शन चल रहा है ना?
हाँ, चुनाव चल रहा है, चुनाव की व्यवस्था होगी।
हाँ अच्छा हाँ इसीलिए।
मुझे वो बताइए नुमान भाई कि आपने देखा होगा दस साल पहले, कितने साल के हो आप?
नाइनटीन।
उन्नीस साल के हो, तो दस साल पहले की क्या बात करूँ, बहुत छोटे रहे होगे, लेकिन सुना होगा कि आपने वो 370 हटी थी तो उसकी बातें लोग करते होंगे घर पे। 370 हटने का कश्मीर को फ़ायदा हुआ, नुकसान हुआ?
उसका पता नहीं है मुझे।
उसका कोई पता नहीं है ना, वो छोटे रहे होगे आप।
उसका पता नहीं।
आप यूथ हो, नौजवान हो, वोट है आपका?
हाँ है ना दिखा है ना आपको दो हाउस बोट है हमारे। दो हाउस बोट है हमारे।
हाँ, वोट वो चुनाव वाला वोट, वोट डालने वाला वोट, कल इलेक्शन में जो वोट डाला, वोट है तो कल वोट है, कल डालें, डालना है तो मन बना लिया किस पार्टी को डालना है?
अच्छा नहीं। अच्छा। हाँ वो तो हाँ। हाँ वो तो है। कल तो डालना ही है घर वालों हाँ।
हाँ डालना है एक पार्टी को डालना है।
एक पार्टी को डालना है।
हम्म।
यहाँ के नौजवान जो है जिनके मन में है कि <coughs> इस पार्टी को डालना है, इस उम्मीदवार को डालना है, तो उनके मन में सोच क्या है कि किसको, कौन सी पार्टी को देंगे और ये पार्टी कश्मीर के लिए, नाम मत बताइएगा चाहें, क्या सोचते हैं कि ये पार्टी कौन सी पार्टी ऐसी होगी जो कश्मीर का विकास कर सकती होगी? अभी बताना नहीं है इस मामले में, चलिए कोई बात नहीं। लेकिन यहाँ के क्या लग रहा है लोग पिछली बार के मुकाबले में वोट ज़्यादा डाल रहे हैं इस बार,
हम्म जा रहा रहे
कारण क्या है, क्यों ज़्यादा डाल रहे हैं?
उसका पता नहीं उसका पता नहीं ये उसका पता नहीं है मुझे।
उसका पता नहीं। पॉलिटिक्स। कश्मीर में कश्मीर में एक थिएटर खुला था, शायद मैं आ, जब आया था उसके आसपास ही थिएटर खुला था।
हाँ अभी चल रहा है अभी थिएटर चल रहा है श्रीनगर हाँ हाँ।
खुला है थिएटर, अभी बंद हो गया वो? श्रीनगर में है थिएटर वो, लोग जाते हैं पिक्चर देखने?
हाँ जाते कम तो जाते हम्म।
जाते हैं। कश्मीर की मुख्य समस्या क्या है? आप जब लोगों में बैठते हो, यूथ में बैठते हो, क्योंकि मैं दो तीन दिन से जितना घूमा,
अभी समझता हमारा यही है डल लेक का।
क्या?
ना सफाई ना आप खुद देखो अभी टूरिस्ट है ना सफाई ना कुछ है कचरा सब कुछ है। जो जो बाहर के आते हैं कचरा डालते हैं ऐसे ही ऐसे जैसे आप हो डाला कचरा यहाँ पे डाला डल लेक में किया डल लेक गंदा।
हम्म, सफाई नहीं होती
यही बात है। सफाई यहाँ पे कुछ भी नहीं होती है। टोटल।
आप लोगों ने जो हाउस बोट चलाते हैं, जो शिकारा चलाते हैं, आप लोगों ने यहाँ पे राज्यपाल से मांग नहीं करी कि डल लेक साफ?
नहीं वो तो वो हम तो यहाँ हमारा से यहाँ पर तारिक तारिक पतलू है वो बात करते हैं सर बहुत बात करते हैं उसमें। इस चीज़ में बहुत इंटरेस्ट है उसमें डल लेक में सफाई में बहुत। ना आप खुद देखो सफाई कचरा कितना है डल लेक में कस्टमर
हाँ, मैं मुझे बड़ा ख़राब लग रहा है, इतनी सुंदर डल लेक है और इतना ज़्यादा इसमें गंदगी नज़र आ रही है।
हाँ इसीलिए।
तो क्यों नहीं कराते सफाई? इतनी सुंदर डल लेक को ऐसा क्यों छोड़ दिया है?
क्या बताएं हम हम तो बोलते हैं सफाई करो सफाई करो आता कोई नहीं है। एप्लीकेशन भी डाली हमने।
आपके घर पे सब लोग बात करते होंगे, डल लेक के अलावा कश्मीर की कोई समस्या बड़ी आपको नज़र आती है? यहाँ के लोगों ने कहा कि उनके पास रोजगार कम है, नौजवानों के पास।
हम्म, तो हाँ यहाँ तो रोज़गार ही नहीं है जो पढ़ते अभी जो इंजीनियर है ट्वेल्थ पास इलेवेंथ काम कुछ भी नहीं है। ग्रेजुएशन करके घर पे बैठे हैं। अभी कुछ काम ही नहीं है इनका बेचारों का। घर बैठे बैठे हमारा भाई इधर है शिकारा चला रहा है ग्रेजुएशन करके है शिकारा चला रहा है ना नौकरी ना कुछ।
मुझसे लोगों ने एक और समस्या बात करी कि ये जो नौजवान हैं कश्मीर के, यहाँ पे ड्रग्स की समस्या बहुत बढ़ती जा रही है, नौजवान नशे के आदी होते जा रहे हैं कश्मीर में।
उसका पता नहीं है मुझे हमें सुमो को हाथ नहीं लगा रहा हूँ हम
अच्छी बात है, नहीं आप तो नहीं कर रहे, लेकिन ये चर्चा होती है कि नौजवान नशे का आदी हो रहे हैं।
हाँ वो तो है वो तो है।
कश्मीर में मैं तीन चार दिन से, दो तीन दिन से जब घूमा हूँ तो लोगों ने एक ये समस्या बहुत ज़्यादा बताई कि कश्मीर में पहले नशा नहीं था, ड्रग्स नहीं था, लेकिन पिछले दस सालों में यहाँ ड्रग्स का कारोबार बहुत बड़ा है।
ये कश्मीर के लिए बहुत ख़तरनाक है। आज एक साथी पत्रकार आए थे मेरे साथ, पुलवामा के हैं, और उन्होंने मुझसे कहा कि यहाँ के नौजवान डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं और जो रीज़न उन्होंने बताया वो ये बताया कि यहाँ रोज़गार नहीं है। तो लोगों को लगता है कि पूरी ज़िंदगी अब जी के क्या करेंगे, तो अच्छा है कि नशा करो, नशे में पड़े रहो, डिप्रेशन में चले जाओ। और उन्होंने मुझे बहुत सारी जगह बताई कि यहाँ पे बहुत बड़े बड़े लोग ऐसे हैं जिनके बच्चे नशे के आदी हो गए, डिप्रेशन में चले गए। और लोगों का मानना है कि ड्रग्स पता नहीं कहाँ से आ रही हैं। और मेरे लिए भी बड़ी हैरानी थी कि बॉर्डर सील है लेकिन तब भी ड्रग्स आ रही हैं। और कश्मीर में, श्रीनगर में ड्रग्स एक बहुत चुनौती बन गया है प्रशासन के लिए, यहाँ के लोगों के लिए, क्योंकि पूरी पूरी नई पीढ़ी ड्रग्स के नशे में चुंगल में आ गई है। हम कुछ और जगह पे आ गए हैं। ये कौन सी जगह पे आ गए हम लोग यहाँ पे?
हम गेट नंबर सेवन और एट के बीच में हैं अभी हम।
ये गेट नंबर सात और आठ के बीच में है।
आठ के बीच में हाँ हाँ जी।
ओके, अब ये हम लोग थोड़े गहरी तरफ चल रहे हैं।
हाँ थोड़ा गया ही।
ये जो गेट बने हुए हैं, जब समय हम डल लेक पे आए, गेट पे नंबर पड़े हुए हैं वन टू, ऐसे कितने नंबर हैं?
हाँ। ये ट्वेंटी थ्री नंबर है ऐसे तेईस नंबर है।
तेईस नंबर तक। तारिक भाई तेईस नंबर तक ले चलेंगे ना हम लोगों को घुमाने के लिए? थक तो नहीं जाएंगे? अच्छा, आपको आता है शिकारा चलाना?
हाँ सर बचपन से इधर ही हूँ फिफ्थ जनरेशन मेरी इधर ही तो आ ही क्यों नहीं सर?
आता है चलाना। थोड़ी देर आप चलाइए, हम जरा तारिक भाई से बात कर लें, ट्रांसफ़र करा लें।
हाँ क्यों नहीं?
तारिक भाई आप आ जाइए और थोड़ी देर आपसे ही बात गुफ्तगू हो जाए।
हाँ क्यों नहीं?
अब तारिक भाई आ रहे हैं और तारिक भाई से बातें करेंगे, नुमान भाई थोड़ी देर हमारा शिकारा चलाएंगे। जब उठते हैं ना, हिलता है तो लगता है बस थोड़ा ज़्यादा ना हिल जाए, गुड़ुम गुड़ुम हो जाए हम लोग। मछलियाँ भी है ना इसमें, मछली भी छोटी छोटी मछली भी दिख रही हैं। बड़ा अच्छा लगता है रात में ये पूरी लाइट पड़ रही है श्रीनगर की होटलों की। और वो ऊपर लाइट जो जल रही है छोटा छोटा सा योगेश दिखाइए आप, वो शंकराचार्य मंदिर है। मैं एक बार उस मंदिर में गया था, इतनी ऊंचाई पे वो मंदिर है, अद्भुत है, मतलब चढ़ते चढ़ते पसीने आ गए थे, लेकिन बहुत सुंदर मंदिर है। आइए तारिक भाई, आपसे कुछ गुफ्तगू की जाए। <coughs> ये तारिक भाई हैं और ये नुमान के दोस्त हैं। दोस्त हैं ना आप नुमान के?
हाँ, मैं दोस्त हूँ नुमान का।
अच्छा, तारिक नाम है ना आपका?
मेरा नाम तारिक है।
अच्छा, तारिक भाई कब से सीखा आपने शिकार चलाना?
मैं तो ये 2022 से चला रहा हूँ।
अच्छा
2022 से मैं शिकारा चला रहा हूँ।
अच्छा, आपने ग्रेजुएशन किया है?
ग्रेजुएशन किया है।
ओके, तो कहीं नौकरी वोकरी की तलाश नहीं की आपने?
नौकरी तो 2014 के बाद हमें तो नौकरी पे कोई उम्मीद रही नहीं। 2014 के बाद हमें कोई ऐसा कोई मौका नहीं मिला कि हमें कहीं से जॉब मिलेगी। कहीं से भी हमें ऐसी जगह नहीं देखी जहाँ से हमें ये उम्मीद लगती हो कि हमें नौकरी मिल सके।
क्यों ऐसा क्यों 2014 में जब
2014 के बाद तो काफ़ी टाइम हो गया, 10 साल हो गया आज तक, बहुत कम नौकरियाँ आई।
हम्म,
बहुत ही कम। जैसे कि पहले थे हमें तो ट्वेल्थ पास करना हमारे लिए एक मुकद्दर की बात होती थी। हम ट्वेल्थ पास करते थे तो हमें जॉब मिल ही जाती थी।
हम्म।
किसी न किसी फोर्थ क्लास लगते थे, किसी जगह टीचर कहीं ना कहीं आर्टिकल लगते, लेकिन कहीं ना कहीं जॉब मिल जाती थी।
हम्म।
लेकिन 2014 के बाद हम ग्रेजुएट हैं, कई हमारे ऐसे भाई हैं, दोस्त हैं जो ग्रेजुएट करके, लेकिन उनको वो जॉब का कोई ज़रिया नहीं लग रहा है। तो अब वो इस वजह से अभी आपने मेरे भाई से पूछा था कि ड्रग्स में वो मुलव्विस हैं। जब बंदे को एक पंद्रह साल से सोलह साल से वो अपना करियर बनाने की सोच रहा है, तो पंद्रह साल वो गुजार लेता है कि यही सोच के मैं पढ़ता हूँ लिखता हूँ तो बाद में मुझे अच्छी जॉब मिल जाएगी, मेरी ज़िंदगी बन जाएगी। तो पंद्रह साल वो अपना वेस्ट करके भी उसके बाद भी वो घर में पड़ा है, कहीं से उसको जॉब नहीं मिल रही, कोई से उससे कोई ज़रिया नहीं मिल रहा। तो वो तो ज़रूरी से आपको तो मालूम ही है सर, जब बंदा बेकार हो जाए तो घर वालों की बातें भी सुननी पड़ती है, बाहर वालों की लोगों की तो सुननी है, तो घर वालों की भी सुननी है। हमने आप पे खर्चा किया, इतना किया, तो अभी आपको उस, उसका कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा हमें, तो उस वजह से ड्रग्स में मुलव्विस होते हैं, क्योंकि
ये बड़ी संख्या बढ़ गई क्योंकि नौकरी नहीं मिली।
नौकरी नहीं मिली। नौकरी की वजह से बहुत लोगों ने सुसाइड किया है, क्योंकि पढ़ लिख के बेकार पढ़े, डिग्रियाँ ले लेके, लेकिन उनका डिग्रियों का कोई फ़ायदा नहीं आया है। तो अब वो लगता है लोगों को कि हमारा पढ़ना भी बेकार है, हमारा इस तरह की स्टडी करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। जैसे हम पहले स्टडी करते शौक़ से, हमें कुछ पढ़ लिख के हम कुछ बन जाएंगे, लेकिन अब वो ऐसा कुछ भी नहीं रहा सर।
2014 में जब यहाँ से धारा 370 हटाई गई थी तो बातें बहुत बड़ी बड़ी की गई थी कि कश्मीर में बहुत सारी इंडस्ट्री लग जाएंगी, रोजगार आ जाएंगे, कश्मीर बदल जाएगा। 2014 के बाद बदला कश्मीर?
2014 के बाद ये बात उन्होंने इसलिए बोली थी क्योंकि उनको पता था जो कश्मीरी नौजवान हैं ये अपना हक छीनते थे लोग सरकार से, किस तरह छीनते थे, आवाज़ उठाते थे, लेकिन वो अपनी अपना वो ले ही लेते थे अपना हक। 2014 के बाद उन्हें 370 को जब हटाया तो पत्थरबाजी जो भी थी वो गलत बात थी, लेकिन वो कोई गैर नहीं कर रहा, वो अपने जॉब के लिए स्ट्राइक करते थे, अपनी खुद के करियर के लिए करते थे। तब से वो बंद किया तो जॉब भी आनी बंद हो गई हमारे लिए, कुछ नहीं हुआ। 370 हटाया तो हमारा एक वैलिड था वो कश्मीर के अंदर, कश्मीर के हमें ऐसे उन्होंने बोला था यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ बनेंगी, फैसिलिटीज़ होंगी, सब चीज़ें सहूलियत मिली, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ सर। सिर्फ हमारा दिल बहलाने के लिए वो बात कही गई थी ये कि ऐसा किया जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ कुछ भी नहीं है। हमारा करियर बर्बाद हुआ है 2014 के बाद। दफ़ा 370 हटा के हमें बहुत दिक्कत, बहुत ही मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है सर।
ये द, मुझे अभी तक याद है जब 370 हटी थी, सतपाल मलिक यहाँ के गवर्नर थे और मैंने उनका इंटरव्यू भी किया था। वो तो बता रहे थे कि एक दिन पहले ही उनको पता चला। लेकिन 370 के बाद में ये भी बात की गई थी कि हम लोग यहाँ के हर साल इतने नौजवानों को नौकरियाँ देंगे। आ, क्या माना जाए कि नौकरियाँ निकली या बिल्कुल नहीं निकली?
ये ये बात आपकी सही है, लेकिन नौकरियाँ निकली 2014 के बाद। आज गवर्नमेंट ने जेकेपी की भर्ती यहाँ पे कश्मीर में लाई, ये यूटी के लिए है, लेकिन उसमें चार हज़ार पोस्ट है। चार हज़ार पोस्ट के बाद जब मैं फॉर्म अप्लाई करने गया तो वहाँ पे साढ़े सात लाख फॉर्म अप्लाई हुआ है।
बाप रे।
साढ़े सात लाख फॉर्म अप्लाई हुआ है। जब मैंने ये बात देखी वहाँ पे तो इतना दुख हुआ कि साढ़े सात लाख नौजवान बेकार पड़ा है कश्मीर के अंदर, जो बिना रोज़गार के जी रहा है। तो मैंने अपना फॉर्म भी अप्लाई नहीं किया। दस साल में इतने लोग बेरोज़गार बैठे हुए हैं, तो जो सात लाख बैठे हैं वो किस स्टेज तक, वो किस हाल में जी रहे हैं। यहाँ पे सौ की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे लाखों में बातें हो रही हैं। लाखों के तादाद में नौजवान बेरोज़गार पड़े हैं घरों में।
हाँ, ये मैं देख रहा हूँ दो तीन दिन से मैं जब बात कर रहा हूँ तो बेरोजगारी, और लोगों ने ये भी कहा कि इस बीच में शायद बेरोजगारी एक वजह रही होगी, लेकिन फिर ड्रग्स का काम बहुत बढ़ गया था।
ड्रग्स का काम बढ़ गया। कई नौजवान ऐसे हैं जो ओवर एज हो गए, जिनकी अब एज नहीं रही कि वो सरकारी जॉब कर, कर सकें। जैसे जेकेपी की उन्होंने भर्ती भी लाई, उस पर भी काफ़ी आवाज़ उठाई कि इसमें एज रिलैक्सेशन दे दो हमें, लेकिन उस पर भी कोर्ट से बात गई कि बढ़ाएंगे बढ़ाएंगे, लेकिन उस पर भी कोई फैसला नहीं किया गया। वरना कश्मीर के अंदर इतने बेरोज़गार हैं जो ओवर एजेड हैं, जो पढ़ पढ़ के I A S I P S की तैयारी कर कर के उनको जॉब नहीं मिल रही, क्या वो जे के पी के अपनी पोस्ट नहीं निकाल सकेंगे? वो तो आराम से अपनी पोस्ट निकाल सकेंगे, लेकिन उनको फ़र्क इतना लग रहा है कि वो ओवर एजेड हैं। तो एज में अगर रिलैक्सेशन उनको मिल जाती तो वो अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते, तो उनको भी एक उम्मीद जाग जाती।
ठीक बात,
दस साल के बाद एक उम्मीद जाग जाती कि हमें भी नहीं कुछ मिलने वाला है, तो वो भी अपने आप पे फिर भी से वो पाँव पे खड़ा हो सकते।
ठीक बात है, बिल्कुल सही बात है। एक बात और उन्होंने कहा कि 2014 के बाद से यहाँ पे टूरिस्ट बहुत बढ़ गए हैं, तो क्या आपको लगता है कि 2014 के बाद बढ़े हैं या टूरिस्ट पहले भी इतनी आते थे?
नहीं, टूरिस्ट पहले भी इतने ही आते थे सर। 2014 के बाद टूरिस्ट आते हैं, लेकिन वो हिसाब नहीं रहा अब। जैसे बेरोज़गार हैं हम, टूरिस्ट के पीछे तो बहुत लोग हैं भागते रहते हैं, क्योंकि बेरोज़गारी है सर।
हम्म,
पहले 2014 से पहले भी था, पहले भी टूरिस्ट आते थे सर कश्मीर।
ऐसा नहीं है कि 2014 के बाद बहुत बढ़ गए हों, ऐसा कुछ नहीं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला सर।
राष्ट्रपति शासन लगा यहाँ पे, राज्यपाल तैनात हो गए। उससे पहले एक चुना हुआ मुख्यमंत्री होता था। अभी मैं चार पाँच महीने पहले जब कश्मीर आया था तो मेरे संग दो तीन ड्राइवर्स अलग अलग टैक्सी में, तो उन सबने कॉमन बात कही कि जब सरकार होती थी तो हम अपने विधायक से, मंत्री से शिकायत कर दिया करते थे। गवर्नर रूल लग गया तो हम किससे शिकायत करने जाएं, हम कोई हमारी शिकायत सुनने वाला ही नहीं था।
कोई भी नहीं था, कोई भी नहीं था। दस साल से कश्मीर में इलेक्शन नहीं हुए। असेंबली इलेक्शन आज कश्मीर के अंदर दस साल के बाद होने जा रहा है। 2014 में असेंबली इलेक्शन हुआ था, उसके बाद आज 2026 में इलेक्शन होने जा रहा है।
वो भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा तो।
वो भी सुप्रीम कोर्ट से, वो भी सईद आगा रूहुल्लाह साहब से काफ़ी उन्होंने दरख्वास्त की है, इसी चीज़ पे आवाज़ उठाई उन्होंने। हमारे मियाँ अल्ताफ़ अल्ताफ़ साहब हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर हैं, उन्होंने ये बात उठाई, उनका मुद्दा यही था। तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये आर्डर लिया कि जम्मू कश्मीर के अंदर इलेक्शन किया जाए।
यहाँ पे क्या रुझान लग रहा है आपको? आप नौजवान हैं, इतना समझ रखते हैं, हुकूमत किसकी बनती हुई नज़र आ रही है?
हम हुकूमत वो चाहते हैं जो हम पे इंसाफ करेंगे, चाहे ने, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, पीडीपी हो, भाजपा हो, जो भी हमें वही चाहिए जो हम पे इंसाफ करेगा, जो हमारा हक हमें वापस देगा, दफ़ा 370 हमें वापस दे देगा, आर्टिकल हमें वापस चाहिए सर।
देखिए बीजेपी तो देगी नहीं क्योंकि बीजेपी तो माइनस हो गया।
वो देगी नहीं, वो देगी नहीं।
अब तीन बचे, नेशनल कॉन्फ्रेंस बची, कांग्रेस बची और पीडीपी बची।
हाँ, इन्हीं पे उम्मीद है हमें, इन तीनों पार्टी पे हमें उम्मीद।
इनमें से इनमें से ज़्यादा पार्टी कौन सी आपको अपने करीब लगती है या ज़्यादा भरोसा कश्मीर का किन लोगों पे है?
हमें नेशनल कॉन्फ्रेंस पे ज़्यादा भरोसा है, क्योंकि उनके दावे हमसे किए गए हैं कि दफ़ा 370 को वो वापस लाएंगे, वो हमारा हक है, वो हमें वापस दिलाएंगे।
अभी दो दिन पहले शायद अब्दुल्ला साहब ने यहाँ पे शिकारा पे कोई रैली भी निकाली थी ना?
शिकारा में बहुत बड़ी रैली हुई उनकी, माशाअल्लाह बहुत बड़ी रैली हुई, अल्लाह का शुक्र है बहुत बड़ी, जिस हिसाब से हमने रैली देखी है इंशाअल्लाह तो जीत उनकी हमें लगती है।
कित अच्छा। अच्छा, कितनी बड़े कितने शिकारा थे उसमें?
कम से कम 200 शिकारा एबो थे सर।
अच्छा, दो तो शिकारा पूरे इसी लेक में निकाला।
जी सर, पूरे लेक में रैली थी सर उनकी।
लोग कहते हैं कि जम्मू में नहीं जीत पाएगी कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस, घाटी में जीत लेगी।
ये तो आ, कहने की बातें आती सर, जब आ, हमारे यहाँ से बारामूला से कैंडिडेट इंजीनियर रशीद साहब जब इलेक्शन लड़ने शुरू किया उन्होंने पार्लियामेंट का, तो कैंडिडेट थे वो जेल के अंदर थे, सेंट्रल तिहाड़ जेल के अंदर वो थे। तो उनका लड़का उस टाइम यहाँ पे लड़ रहा था बेचारा, अकेला था, इबरार रशीद, वो अकेले थे वहाँ पर, उनका वालिद साहब जेल में बंद थे।
हम्म।
तो सबको यही लग रहा था कि इनका ये ऐसे ही घूमना है, इनकी जीत तो होने वाली नहीं है, जो लीडर है तो वो जेल में बंद है, तो इनकी जीत कैसे होने होगी। लेकिन जब इलेक्शन हुआ, उसके बाद जब उसका रिज़ल्ट हुआ तो जीत उनकी होगी, इंजीनियर रशीद साहब की, जिन्होंने उमर अब्दुल्ला साहब को भी पीछे छोड़ दिया।
पीछे दिया। एक बड़ा फैक्टर इंजीनियर रशीद भी हैं। लोग कह रहे हैं कि इंजीनियर रशीद की ज़मानत चुनाव से पहले इसलिए कराई गई कि वो मुस्लिम वोटों का बंटवारा कर सकें और नुकसान नेशनल कॉन्फ्रेंस को पहुंचा सकें। ऐसी चर्चा है क्या?
ऐसी चर्चाएं बहुत हैं, लेकिन ये बहकावे के लिए कर रही, भटका रहे हैं लोगों को कि बीच बीच में कहीं कहीं कैंडिडेट्स इनके खड़े हो गए हैं, वो इसलिए कि वोट तोड़ सकें और लोगों को गुमराह कर सकें। लेकिन ऐसे इंजीनियर रशीद साहब पे हमें उम्मीद है वो ऐसा नहीं करेंगे सर, क्योंकि उनकी पहले से आवाज़ थी जो बीजेपी के ख़िलाफ़ थी।
तो
उनको जेल में अगर बंद किया तो बीजेपी की वजह से बंद किया गया है, अगर किसी और की हुकूमत होती वो आज जेल में बंद ना होते।
तो आपको इंजीनियर रशीद में और अब्दुल्ला साहब में दोनों में चुनना पड़ेगा तो किसको आप बेहतर मानेंगे?
हम तो उसे लीडर को चुनेंगे जो जिनको इस बात में एक्सपीरियंस है, जो इस बात को जानते हैं कि हमारा नुकसान किस में है, फ़ायदा किस में है सर।
ये तो दोनों जानते हैं, दोनों ये दोनों तो बताएंगे नहीं है ना।
ये हमारे दिलों की बात है सर, इसमें हम नहीं बताएंगे
हाँ, ये बड़ा अच्छी बात है क्योंकि मैं जब भी इंजीनियर रशीद
क्योंकि ये अलग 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 कंस्टिट्यूएंसी से हैं। हो ऐसा भी हो सकता है इंजीनियर साहब नेशनल सर नेशनल के साथ भी ज्वाइन कर सकते हैं, जी इलेक्शन होने के बाद ये भी हम कह सकते हैं कि ऐसा कुछ भी चेंजिंग मिलने देखने को मिल सकती है। हम एक बड़े बहुत बड़ी उम्मीद लेके बैठे हैं इस बार इलेक्शन पे।
अच्छा, ये बढ़िया बात है, कोई भी जना इंजीनियर रशीद के खिलाफ भी नहीं बोलता है, हर आदमी कहता है कि इस मामले में नहीं बोलेंगे हम।
नहीं, इस मामले में हम नहीं बोलेंगे क्योंकि वो हमारे एक ऐसा लीडर है जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस भी नहीं, पीडीपी भी नहीं, अदर पार्टीज़ भी किसी ने भी ये आवाज़ नहीं उठाई तो वो इंजीनियर रशीद साहब ने आवाज़ उठाई है कश्मीर के बारे में।
मैंने देखा कि इंजीनियर रशीद बहुत पॉपुलर हैं श्रीनगर में, बहुत ज़्यादा पॉपुलर है।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
आप नौजवान हैं, आपके मन में पीड़ा है कि यहाँ रोज़गार नहीं मिले और कश्मीर को एक तरह से बड़ा बदनाम किया गया और ये कहा गया कि पहले आतंकवादी बहुत होते थे, यहाँ पे आतंक की घटनाएं होती थीं, हमने आतंकवाद ख़त्म कर दिया। लेकिन हम देख रहे हैं कि मोदी जी ने तीसरा कार्यकाल जब संभाला, इन सौ दिनों में बीस से ज़्यादा, पच्चीस, चौबीस, बाईस, तेईस हमारे बहादुर सैनिक शहीद हो गए, आतंकी घटनाएं बढ़ी हैं। सौ दिनों में इक्कीस बाईस सैनिक शहीद हो जाना बहुत बड़ी बात है मुल्क के लिए। आपको क्या लगता है 2014 के बाद आतंकवाद ख़त्म हुआ या बढ़ा?
मैं ये कहना चाहता हूँ, जो आपने पिछले सौ डेढ़ सौ दिनों की बात की, इसमें जो आतंकी का ये चर्चा हुआ, देखिए अगर शहीद हुए तो वो भी हमारे भाई थे, इसमें हमें भी दुख का इजहार करते हैं। लेकिन हमारा ये कहना है कि आज तक ऐसा कुछ नहीं हुआ तो इलेक्शन के दौरान ये क्यों होता है? ये इनका इलेक्शन ना करवाने का एक ज़रिया होता है कि कश्मीर में हम किस तरह इलेक्शन रोकें। सर,
आपको लगता है ये सैनिकों की हत्या भी इसलिए हो गई?
सैनिकों की हत्या अगर ये कह रहे हैं कि भाजपा ये कह रहे हैं कि कश्मीर के अंदर हम इलेक्शन करवाते हैं तो अगर ये हम असम्बली का इलेक्शन कराते हैं वहाँ पे अटैक्स होते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है सर। हमें हमारे इतना ही कहना है कि अगर कुछ भी हो हमारा इस बार इलेक्शन कंडक्ट होना चाहिए सर।
हाँ, चुनाव तो हो ही रहा है, पहला चरण हो गया, हो गया।
हाँ, होना चाहिए बस, अल्लाह का शुक्र है ये होना चाहिए। इसी के ऊपर हमें बहुत बड़ी उम्मीद लेके हम बैठे हुए हैं सर। कई बेरोज़गार नौजवान हैं जिनको इस इलेक्शन पे उम्मीद है कि इस बार हमारा कुछ होगा सर।
जम्मू कश जम्मू कश्मीर का पूर्ण राज का दर्जा ख़त्म कर दिया गया, उसको लेके क्या पीड़ा है आप लोगों के मन में?
हमारा दर्जा वो ख़त्म नहीं किया, वो हमें मार डाला गया सीधा। वो हमारा एक बहुत बड़ा दर्जा था जिस पे हमें बहुत एक उम्मीद रहती थी कि जो भी पहले जॉब्स आती थी, वैकेंसीज आती थी, वो जेके को अलग दी जाती थी। लेकिन अब बट ऐसा हो रहा है सर, वो यूटी के लिए दी जा रही है, उसमें हमें कोई उम्मीद नहीं रहती है सर। जेके जेकेपी के पोस्ट निकाली इन्होंने फोर फोर थाउजेंड है शायद सर, हाँ ऐसे ही है, लेकिन उसमें भी यूटी रखी गई है सर। उसमें जेकेपी के है लेकिन कोई उम्मीद लेके बैठा नहीं है।
तो आपको लगता है नई हुकूमत जो बनेगी, चूँकि ये राज्यपाल को ज़्यादा अधिकार रहेगा, जो दिल्ली में हाल है वो हाल यहाँ रहेगा, वो हुकूमत अपने मन से काम कर पाएगी, गवर्नर उसको चलने देंगे?
इंशाल्लाह ये उम्मीद है इस बार।
उम्मीद है इस बार। हम लोग कौन सी जगह पे आ गई है? कि गुलफाम लेक।
ये है कि गुलफाम लेक सर। जी सर।
ये कितनी लेक हम लोगों ने जहाँ शुरू किया था वो कौन सी लेक थी?
वो फ्रंट साइड है सर, हाउस बोट की फ्रंट साइड है, गुलफाम लेक सर।
और ये गुलफाम आ गई। हाँ जी। कितनी लेक हैं इस तरह की आगे?
बहुत लेक हैं सर इसमें।
बहुत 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 शुक्रिया तारिक भाई, बहुत मज़ा आया बात करके।
जी सर।
ये थे तारिक भाई और तारिक जी ग्रेजुएट हैं, नौकरियाँ नहीं है कश्मीर में, शिकारा चलाते हैं। पूरी रात चलाते हो?
हाँ सर, हमारा काम ही यही है।
पूरी रात शिकारा चलाते हैं। कश्मीर में वादे बहुत किए गए, देश के बड़े बड़े टीवी चैनल आपको दिखाते रहे होंगे कि बिल्कुल स्वर्ग बन गया कश्मीर 2014 के बाद। हकीकत क्या है, मैं लगातार आपको दिखा रहा हूँ, लोगों की पीड़ा है कि कश्मीर में ड्रग्स का कारोबार बढ़ गया, कश्मीर में नौकरियाँ नहीं हैं, लोगों के लिए रोज़गार नहीं है, परेशानियाँ बहुत हैं। कम से कम आप इस नौजवान की बात सुनकर आपको लगा होगा कि कश्मीर किन हालात से गुजर रहा है और कश्मीर की सही तस्वीर देश के सामने क्यों नहीं दिखाई जा रही। मुझको यकीन है ये बातचीत आपको पसंद आई होगी। अपनी राय से ज़रूर अवगत कराइएगा। डल लेक से योगेश यादव के साथ मैं sanjay sharma, श्रीनगर।